अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, I hope आप सब लोग ठीक होंगे। ईद की तैयारी के साथ साथ MDCAT के स्टूडेंट्स MDCAT की तैयारी भी कर रहे होंगे, जो मेडिकल को परस्यू करना चाहते हैं। एंट्री टेस्ट है आपका MDCAT का, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। और मेडिकल वैसे ही करना आसान नहीं है, जिस तरह के पाकिस्तान के हालात हैं वैसे ही आ, कोई चांस हम लोगों को इनको भी नहीं देना चाहिए कि हमारी तरफ से कोई कोताही हो और हमारा चांस हमारे हाथ से निकल जाए। तो मैंने आपसे लास्ट वीडियो में सिलेबस शेयर किया था MDCAT का, अगर किसी ने नहीं देखी वो वीडियो तो वो लाजमी देखे, बहुत इंपॉर्टेंट है। तमाम तर स्टूडेंट्स के साथ मैंने शेयर कर दी थी, तो वो वीडियो आप लोग लाजमी देखिएगा। आज मैंने आप लोगों को बताना है कि सब्जेक्ट वाइज इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं जो बाकायदा तौर पे PMDC ने आप लोगों के लिए बताए हैं कि ये इंपॉर्टेंट है और आप लोगों ने इन्हीं टॉपिक्स को पेपर में के लिए प्रिपेयर करना है, टेस्ट के लिए प्रिपेयर करना है, इन्हीं में से क्वेश्चन आएगा। ठीक है, तो ये तो आपको पता है कि अब PMDC ने अनाउंस किया है कि सिलेबस आपका बुक में से ही आएगा, जो आपकी टेक्स्ट बुक है। अच्छा, उसके लिए अगर आ, कुछ कहते हैं कि जी मैट्रिक की बुक भी पढ़ लेनी चाहिए, तो ये it's totally up to you, matric की पढ़ें। अगर आप इंटर की पढ़ रहे हैं तो ऑब्वियसली आपको मैट्रिक का सब आता ही होगा, क्योंकि मैट्रिक एक बेसिक लेवल है और इंटर एक एडवांस लेवल की आपकी बायोलॉजी की बुक होती है। तो अगर आप लोग इंटर की पढ़ लेते हैं तो आपको मैट्रिक की I don't think so कि पढ़ने की उस हिसाब से ज़रूरत होगी। अगर किसी को फिर भी फील होता है तो टेन परसेंट चांसेस हैं कि वो आप लोगों से मैट्रिक की भी बुक में से क्वेश्चंस पूछ लें, मगर वो ऑब्वियसली आप लोगों को पता ही होंगे, क्योंकि एडवांस लेवल की बुक आपके हाथ में, अगर आप उसमें से पढ़ते हैं तो उसमें से बेसिक्स तो आपको आते ही होंगे। तो ये आप लोगों को मैं आज बायोलॉजी का सब्जेक्ट जो कि इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, 68 मार्क्स के एमसीक्यूज उसमें से पूछे जाएंगे, जो कि 34 परसेंटेज बनाता है आपके पूरे पेपर की, आपके पूरे टेस्ट की। तो एक इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है, तो उसके सब टॉपिक्स आप लोगों को बताती हूँ। चैप्टर्स तो आपको पता ही होंगे, सब टॉपिक्स आपको फुल स्क्रीन करके दिखाती हूँ ताकि आप लोग उसमें से तैयारी करना शुरू कर दें। तो ये चैप्टर्स के नेम आप लोगों को नज़र आ रहे हैं कि बायोडाइवर्सिटी है, बायोएनर्जेटिक है, बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स है, cell structure and function, coordination and control, nervous and chemical coordination, diversity among animals, enzymes, evolution, life process in animals and plants, prokaryotes, reproduction, support and movement, variation and genetics, inheritance. ये आप लोगों के चैप्टर्स के नाम हैं जो कि तेरह के करीब चैप्टर्स हैं। तो आप लोगों को ऑब्वियसली पता ही, आप बुक पढ़ के आए हैं, अभी अभी बोर्ड की एग्जाम्स देख रहे हैं। नीचे मैं आपको बता दूं कि हर चैप्टर के सब टॉपिक्स आप लोगों के सामने हैं, तो आप लोगों ने वो देखने हैं कि जैसे चैप्टर नंबर वन है उसमें से सब टॉपिक्स जो हैं वो आप लोगों ने जो प्रिपेयर करने हैं वो है classification of viruses, discovery of viruses, structure of viruses, viral disease for example AIDS. ये आप लोगों ने सब टॉपिक्स इनके प्रिपेयर करने हैं। इसके लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स भी आप लोगों के सामने, वो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि इसमें से लर्निंग पॉइंट्स कौन-कौन से हैं। 1.1, 1.2, 1.3 है, ठीक है, देख ली, देख लें आपकी स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है। ये तो हो गया चैप्टर नंबर 1। चैप्टर नंबर 2 है बायोएनर्जेटिक्स। इसमें सब टॉपिक्स कौन-कौन से हैं? इसमें से जो आप लोगों को सबसे पहले नजर आ रहा है वो है एनाएरोबिक रेस्पिरेशन। इसमें से जो आपको सबसे पहला टॉपिक नजर आ रहा है वो है एनारोबिक रेस्पिरेशन, जो रेस्पिरेशन विदाउट ऑक्सीजन होती है वो। उसके बाद इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन, ग्लाइकोलिसिस, इसमें से आगे टॉपिक्स लिखे हुए हैं कि एरोबिक रेस्पिरेशन है, ग्लाइकोलाइटिक पाथवे है, ये आप लोगों ने ये वाला टॉपिक करना है। उसके बाद है light dependent and light independent phases reaction, oxidation, phosphorylation, उसके बाद cyclic and non cyclic phosphorylation है। उसके बाद फोटोसिंथेसिस का टॉपिक है, production of ATP, role of light, water, CO2, factors affecting photosynthesis. ये आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, सब टॉपिक्स जो आप लोगों ने प्रिपेयर करने हैं। लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स आप लोग उसकी स्क्रीन पे देख सकते हैं। उसका, उसके बाद आपका थर्ड चैप्टर है बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स। उसके सब टॉपिक्स कौन कौन से हैं? Introduction to biological molecule, water, carbohydrates, protein, lipids, conjugated molecules, और आगे आप लोगों को नीचे इसके, अ, लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स नजर आ रहे होंगे। ये हो गया आपका चैप्टर नंबर 3। चैप्टर नंबर 4 है सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। उसके सब टॉपिक्स कौन कौन से हैं? Cell wall, cytoplasm and cell organelles, nucleus, endoplasmic reticulum, mitochondria, Golgi apparatus, lysosomes, plastids और chloroplast, vacuoles, prokaryote and eukaryotes, fluid mosaic model, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये सब टॉपिक्स हैं जो आप लोगों को पीएमडीसी ने अनाउंस किए। नीचे आप इसके लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स भी चेक कर सकते हैं। ये हो गया आपका चैप्टर नंबर 4। चैप्टर नंबर 5 पे आए तो इसके सब टॉपिक्स देखें, नर्वस सिस्टम, उसके बाद नर्व इम्पल्स है, steps involve in nervous coordination है, न्यूरॉन्स है, transmission of action potential between cell synapse, उसके बाद है इलेक्ट्रिकल साइनैप्स क्या होते हैं आपने बताना है, उसके बाद इलेक्ट्रिकल साइनाप्सिस क्या होते हैं, केमिकल साइनाप्सिस क्या होते हैं आपने बताना है, transmission of nerve impulse across synapse, hormones का एक टॉपिक है जो आपका बहुत इंपॉर्टेंट है आपके चैप्टर नंबर 5 में से। उसके बाद एंडोक्राइन ग्लैंड्स है, फीडबैक मैकेनिज्म है, फीडबैक मैकेनिज्म के सब टॉपिक्स है, पॉजिटिव फीडबैक भी बताना है और नेगेटिव फीडबैक्स भी बताने हैं। उसके बाद reflexes and reflex arc, level of the spinal cord and its main function, part of the brain with their main functions, और इसके नीचे आपको इसके लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स नजर आ रहे होंगे। नेक्स्ट है, uh, चैप्टर नंबर 6, इसमें से एक ही टॉपिक है, characteristics and diversity among the animals. इसके, uh, नीचे नेक्स्ट चैप्टर है एंजाइम्स वाला, उसके सब टॉपिक्स देखें, introduction and characteristics of enzyme, mechanism of action of enzymes, factors affecting rate of enzymes action, और लास्ट है एंजाइम इनहिबिटेशन, और लास्ट है एंजाइम इनहिबिशन।
अच्छा, ये हो गया आपका चैप्टर नंबर सेवन। चैप्टर नंबर एट आए एवोल्यूशन वाला, उसमें कॉन्सेप्ट ऑफ एवोल्यूशन है, इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स है, और उसके बाद डार्विनिज्म है, डार्विन्स थ्योरी एवोल्यूशन है, और नियो डार्विनिज्म है, और इसके बाद लास्ट है एविडेंस ऑफ एवोल्यूशन। इसके लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स भी चेक कर सकते हैं, आपके स्क्रीन पे मेंशन है, ठीक है। उसके बाद आपका टॉपिक है, सॉरी, उसके बाद आपका चैप्टर नंबर नाइन है, उसके सब टॉपिक्स हैं कार्निवोरियस प्लांट्स कौन से होते हैं, उसके आगे आपको बताया हुआ है पैरासाइटिक न्यू, न्यूट्रिशन क्या है, और नेक्स्ट आप स्क्रीन पे चेकआउट कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है water and mineral uptake by roots. Xylem and phloem का बताना है आपने कि प्लांट्स में क्या उनका रोल है, और ये टॉपिक जाइलम एंड फाइलम वाला भी इंपॉर्टेंट है जो कि आपके सब टॉपिक्स में इंक्लूड है। उसके बाद ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है, पोटेंशियल क्या है। उसके बाद कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम का एक टॉपिक है, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, digestive system, immune immune system और लिम्फेटिक सिस्टम क्या होता है, लिम्फ जो आपका बॉडी में एक होता है उसका सिस्टम बताना आप लोगों ने। ये आपके सब टॉपिक्स हो गए चैप्टर नंबर नाइन के। लर्निंग ऑब्जेक्टिव आप लोग अपनी स्क्रीन पे देखें। उसके बाद टेन, इलेवन और ट्वेल्व, तीन और चैप्टर्स हैं आपके, सॉरी थर्टीन तक चार और चैप्टर्स हैं, उसके टॉपिक्स भी आप लोगों को बता दूं। टेन वाले में तीन टॉपिक्स हैं, cellular structure of bacteria, shape and size of bacteria, importance and control of bacteria. Next आपका इलेवन चैप्टर है, इलेवन चैप्टर के सब टॉपिक्स देख लें, male reproductive system, female reproductive system including menstrual cycle. उसके बाद सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीजेस कौन सी होती है आपने बतानी है। लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स इसके नीचे मेंशन है, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद आपका ट्वेल्थ चैप्टर है सपोर्टिव मूवमेंट वाला, उसमें कार्टिलेज का एक टॉपिक है, types of muscles, skeleton muscles, cardiac muscles, smooth muscles. उसके बाद structure of skeleton muscles, mechanism of skeleton muscle contraction, types of joints और एथलेटिक्स, ठीक है। लास्ट आपका चैप्टर है चैप्टर नंबर थर्टीन, इसके सब टॉपिक्स क्या है, Mendel's law of inheritance, Gregor John Mendel and his work, Mendel's experiment, inheritance of a single trait, Mendel's principle of inheritance, inheritance of two traits, law of independent assortment, scope of independent assortment in variation, statistics and probability relevance to genetics. उसके बाद मल्टीपल एलील्स क्या होती है, gene linkage and crossing over क्या है, सेक्स लिंकेज इन ड्रोसोफोलिया क्या है, उसके बाद सेक्स लिंकेज इन ह्यूमन, और लास्ट है जेनेटिक्स ऑफ हेमोफीलिया। ये आपके नीचे इसके लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स भी आपको इस चैप्टर के नजर आ रहे होंगे, तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या चेकआउट कर सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को समझ आ गया। मैंने डिटेल में कोशिश की तमाम तर चैप्टर्स के सब टॉपिक्स आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। थम्स अप करना मत भूलिएगा। मुझे तो इजाज़त, अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।